आज के मुख्य अनुच्छेद व्यवस्था विवरण अध्याए 32 की आयत साथ के माध्यम से मैं महायाजक की वन्शावली के बारे में बात करना चाहता हूँ. तो आज यह सिर्फ परिचय होगा. इसलिए इसमें बहुत कुछ शामिल है. और यह मुक्तिक इतिहास की छठी पुस्तक पर आधारित है. बेशक यह अभी तक अंग्रेजी में प्रकाशित नहीं हुआ है. लेकिन इसका अनुवाद किया गया है और यह बहुत जल्द प्रकाश होने के लिए तैयार है. इसलिए मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि शायद इस साल के अंत में या अगले साल की शुरुआत में और इसलिए यह जाने के लिए तैयार है और चीजें आप जानते हैं आगे बढ़ रही हैं. और इसलिए यह आपको छठी पुस्तक के बारे में समझने में मदद करेगा ये बस एक तरह से सामान्य अवलोकन और सबसे पहले हम वन्षावली के बारे में बात करना चाहते हैं तो सबसे पहले इसका कार्य क्या है वन्षावली का अध्ययन करने का कार्य और महत्व क्या है तो फिर सामान्य तह वन्शावली का अध्ययन क्यों करें क्यों अध्ययन करें सबसे पहले हम हमेशा कहते हैं आप जानते हैं मोचन का इतिहास और इसलिए मुक्ति के इतिहास को संक्षेप में बताने के लिए इसमें स्रिजन के तीन मुख्य तत्व है और आदम और स्त्री की अवग्या के कारण स्रिजित संसार का पतन हो गया, लेकिन परमेश्वर ने स्त्री से संतान का वादा किया और इस प्रकार यह पुनर निर्मान का कार्य था पुनर स्थापन और अंत में दूसरे आगमन के माध्यम से पूर्णता होगी और पूर्णता आप जानते हैं पूर्णता है दूसरे आगमनवाले प्रभु के माध्यम से समापन और यह सब च्छुटकारे का इतिहास है और यह सब यीशू पर केंद्रित है यीशू की मृत्यू और पुनरूथान क्रूस पर यीशू की मृत्यू और उनका पुनरूथान और इसलिए उद्धार के इस पूरे कारे को छुटकारे का इतिहास कहा जाता है और दूसरे शब्दों में यह बाइबल है और यदि आप इफिसियों की अध्याए एक पद साथ को देखें यह उसमें है, आपको उसके छुटकारे छुटकारे के कारे द्वारा अपने पापों की क्षमा मिलती है। और इसलिए छुटकारे का मतलब है कि एक कीमत चुकाई गई थी। इसलिए उद्धार सस्ता नहीं है या यह मुफ्त नहीं है। लेकिन यीशु ने फिरौती का अध्याय तीन श्लोक पंद्रह की पूर्ती बन जाता है, जहां परमेश्वर ने वाचा के रूप में वादा किया था कि मैं सर्प के सिर को कुचलने के लिए स्त्री के बीज को भेजूंगा। और इसलिए छुटकारे का यह सारा कार्य यीशु की मृत्यू और उसके पुनर उत्थान पर केंद्रित है, और केवल इतना ही नहीं, बल्कि हम दूसरे आगमन की प्रतीक्षा कर रहे हैं। अता, दूसरे आगमन में जैसा की प्रथम कुरिंथियों के अध्याय पंद्रह पद पचास से बावन तक है। राज्यों, वहां दो मुख्य घटनाएं थी और ज इसलिए पुनरुथान और फिर जो जीवित हैं, जब हम अंत समय में प्रभू से मिलेंगे, चूंकि हम उस समय जीवित हैं, फिर वहां रूपांतरण होता है। और इसका मतलब है कि हम मृत्यू को नहीं देखेंगे, बल्कि हम आध्यात्मिक शरीर में परिवर्तित हो जाए और हवा में प्रभू से मिलेंगे और सभी से मिलेंगे। और इसलिए यह मोचन का इतिहास है, लेकिन यह वास्तव में है. यह सिर्फ मुक्ति का इतिहास नहीं है, बलकि यह इतिहास है मेरा मोचन या हम कह सकते हैं हमारा मोचन और इसलिए यहां, यहां हम अंत के समय में उद्धार करता के आगमन के निकट खड़े हैं दूसरे भगवान, तो यह हमारा है आप यहां हैं गूगल मैप्स में, आप यहां हैं तो हम उद्धार के कारे की पूर्णता के बहुत करीब हैं और इसलिए यहां यह छुटकारे के इतिहास का सारांश है तो फिर इसका वनशावली से क्या लेना देना है क्योंकि ज्यादा तर लोग वन्शावली को छोड़ देते हैं, ये बहुत उबाव है, लेकिन सबसे पहले वन्शावली मुक्ति के इस विशाल इतिहास का संक्षिप्त सारांश है, इसलिए वन्शावली है, संक्षिप्त सारांश, मोचन के इतिहास का, और इसलिए यदि आप देखें, उदाहरण के लिए, उत्पत्ति, अध्याय पांच, श्लोक एक, इसमें पीडियों की पुस्तक कहती है, और हिब्रू में पीडियों की पुस्तक एक जोडी है, जिसे शपत पूर्वक अलग बताया गया है, नहीं, तो ये पीडियों की पुस् पुस्तक है, इसके עלावा, यदि आप मेत्यू अध्याय एक, श्लोक एक को देखें, तो हमारे पास यह भी है, यीशू की वन्शावली की पुस्तक, वन्शावली की पुस्तक, और यहां, यह भी है, विबलोज, जनेसियोस, एयो, और यह बिबलोज है, यह पुस्तक है, वन लेकिन उन कुछ छंदों में मुक्ति का एक विशाल इतिहास समाहित है जो संक्षिप्त है और इसलिए यह सिर्फ नाम नहीं है बलकि नामों के भीतर एक महान इतिहास है उदाहरण के लिए यदि आप अमेरिका से हैं और आप संयुक्त राज्य अमेरिका या कनाडा के सभी राष्ट्रपतियों को याद कर सकते हैं तो आप प्रीमियर को जानते हैं और यदि आप राष्ट्रपतियों के नाम सूची बद्ध करते हैं तो बस नाम सुनकर आप जानत जानते हैं कि उस युग में क्या हुआ था, उदाहरण के लिए आप जानते हैं जिमी कार्टर या रोनाल्ड रीगन एटियस, आप जानते हैं ये वह जगह है जहां अमेरिका वास्तव में सम्रिध हुआ, और वे युद्ध में रूस से आगे निकलने में सक्षम थे, तो बस उस एक नाम से ही सारा इतिहास उसमें समा गया है, तो वनशावली संक्षिप्त सारांश है, ये इसे जिप फाइल की तरह संक्षिप्त करता है और इसे छोटा करता है, क्योंकि भगवान सब कुछ नहीं लिख सकते, तो दूसरी बात, हमें अध्यान करने की आवश्यक्ता क् है, महायाजक की वनशावली क्योंकि यह परमेश्वर की आज्या है, यह ईश्वर का आदेश है, और इसलिए हम कहते हैं कि हम परमेश्वर का अनुसरण करना चाहते हैं, हम परमेश्वर की आज्या मानना चाहते हैं, लेकिन परमेश्वर हमें वनशावली का अध्यायन करने और आदेश देता है, उन्हें त्याग दिया गया है और उन्हें नीचा दिखाया गया है या उन्हें छोड़ दिया गया है। लेकिन व्यवस्था विवरण अध्याय 32 की साथवी आयत में कहा गया है, सभी पीडियों के वर्षों पर विचार करें। इसलिए पुराने दिनों को याद करें. और फिर यह कहता है, वर्षों पर विचार करें. सभी पीडियों का, और इसलिए विचार करें. हिब्रु में है बिनू, शनोट, और फिर दोर, वा डोर, तो दोर, वा, डोर, तो बिनू, इसका मतलब है, विचार करना, इसका मतलब है पूछताच करना, इसका मतलब है जांच करना, जांच करना, तो यह आदेश है, याद रखें, यह इश्वर का आदेश है, यह अनिवार्य आदेश है, आपको इस पर विचार करने की आवश्चता है, और आपको जांच करने की ज़रूरत है, और स जो शानोट है। शैनोट ये तारीखों और कालक्रम के बारे में बात कर रहा है। और तब डोर वाडोर का मतलब है पीढ़ी और पीढ़ीयां। लेकिन पीढ़ी और पीढ़ी का मतलब है सभी पीढ़ीयां और सभी पीढ़ीयां। जब आप पीढ़ीयों की सूची बनाते हैं तो यह वन्शावली के बारे में बात कर रहा है, तो वन्शावली, इसलिए परमेश्वर हमें सभी वर्षों की तिथियों और वन्शावली के कालक्रम का अध्ययन करने की आज्या दे रहा है, क्योंकि इसके अंदर परमेश्वर का छुटकारे के इतिहास का प्रशासन छिपा हुआ है, तारीखों के अंदर, कालक्रम के अंदर, हम देखते हैं कि कैसे भगवान मानव जाती के साथ बातचीत की और बताया कि किस तरह उन्होंने मानव जाती के इतिहास में अपना विधान लागू किया, और जब हम ये गणना करते हैं, तो हमें इतिहास में परमेश्वर क और उसके संप्रभुकार्य का पता चलता है। और इसलिए यहां हम देखते हैं कि वन्शावली एक ऐसी चीज है जिसके बारे में हमें आदेश दिया जाना चाहिए, जिसका अध्ययन करने और पूछताच करने का हमें आदेश दिया गया है। और खास कर अगर हम महायाजकों की वन्शावली का अध्ययन कर रहे हैं, महायाजकों की वन्शावली प्रथम इतिहास के अध्याए छह तीन से पंद्रह में पाई जाती है। और इसके बारे में महत्वपूर्ण बात यह है कि इतिहासकार की वन्शावली यह है कि यदि आप आदम से इतिहास को देखें, वापसी के लिए लगभग तीन हजार छेसो वर्षों का वह संपूर्ण इतिहास रहा। इतिहासकार की वन्शावली में संक्षेपित, महत्वपूर्ण बात यह है कि यह वन्शावली कहां दिखाई दे रही है और यह उनके सत्तर साल के बेबिलोन की कैद के ठीक बात दिखाई देती है। इसलिए आपको एतिहासिक संदर्भ को समझना होगा कि उन्होंने सत्तर साल बेबिलोन की कैद में बिताए थे। वे वापस आ गए हैं। और अधिकांश विद्वानों का मानना है कि यह एजरा ही थे जिन्होंने पुराने नियम को एक साथ रखा। और उन्होंने यह वन्शावली संकलित की। और उन्होंने इस वन्शावली को संकलित करने का कारण यह था कि लोग अपनी आध्यात्मिक जड़ों को न भूलें। और इसलिए यह वंशावली सत्तर साल बाद दिखाई देती है और यह हमें बताती है कि इसराइल के पाप और अवग्या के बावजूद परमेश्वर ने उन्हें नहीं छोड़ा लेकिन सत्तर साल बाद भी परमेश्वर ने अपना वादा निभाया और परमेश्वर ने उन्हें फिर से बहाल किया और उन्हें वादा किये गए देश में वापस लाया और ये वन्शावली इस बात का सबूत है कि अंधकार के इस दौर के बावजूद छुटकारे का इतिहास बिना रुके लगातार आगे बढ़ रहा था और पूरा हो रहा था और इसलिए इस इतिहासकार की वन्शावली बहुत महत्वपूर्ण है और खास तोर पर इस इतिहासकार की वन्शावली लेवी के गोत्र पर आधारित है जो महायाजक का गोत्र है और यहूदा का गोत्र इसलिए महायाजक की इस वन्शावली के माध्यम से हम आध्यात्मिक दुनिया आध्यात्मिक दुनिया को समझने के लिए महायाजक वे होते हैं जो आध्यात्मिक चीजों उपासना के प्रभारी होते हैं और इस इतिहास की वन्शावली के माध्यम से हम परमेश्वर के जेष्ठ पुत्र के प्रवाह और आध्यात्मिक दुनिया के प्रवाह को समझने में सक्षम है जहां परमेश्वर की इच्छा और उसका कार्य टिका हुआ था और इसलिए हम इतिहास की वन्शावली या महायाजक की वन्शावली का अध्ययन कर रहे हैं और इसलिए हमारे लिए अध्ययन करना बहुत महत्वपूर्ण है मुझे विश्वास मेरा मानना है कि क्या कोई उस पर ताला लगा सकता है ठीक है धन्यवाद इसलिए रोमियो अध्याय ग्यारह क्योंकि हम पाप करते हैं या हम अवग्या करते हैं या इसलिए कि हम गलतियां करते हैं लेकिन परमेश्वर के उपहार और बुलाहट अप्रिवर्तनिय हैं वह अंत तक हमें थामे रखता है हम ही हैं जो उसे दूर भागते हैं हम ही हैं जो उसे दूर चले जाते हैं लेकिन हमे परमेश्वर के साथ चलते हुए जीवन जीने की जरूरत है, कैन की तरह नहीं जो परमेश्वर से दूर चला गया, और इसलिए मैं प्रार्थना करता हूँ, कि आप विश्वास कर सकें, कि आप अपने जीवन में जहां भी हों, कि परमेश्वर आपके साथ है, कि परमेश्वर अंत तक आपका साथ दे रहा है, और मैं प्रभु के नाम पर आप पर ये प्रार्थना और आशिरवात देता हूँ, आमीन, दूसरा, हम महायाजक को देखेंगे, इसलिए हमने वन्शावली का अध्ययन करने के महत्व के बारे में अध्ययन किया, जो बहुत महत्व पूर्ण ह दरसल पूरी बाइबल वन्शावली है, इसकी शुरुआत वन्शावली से होती है, बीच में वन्शावली है, नया नियम वन्शावली से शुरू होता है, यह वन्शावली के साथ ही समाप्त होता है, यह जीवन की एक बड़ी पुस्तक है, सभी लोगों की वन्शावली जो चुड़ाए गए हैं और इसलिए हम महायाजक की वन्शावली का अध्ययन कर रहे हैं, तो आईए महायाजक पर नजर डालें। उच्च पुजारी के लिए दो अभिव्यक्तियां हैं। हिब्रू, इसलिए कोहेन, गडोल, और कोहेन रोश। तो ये कोहेन, गडोल, और कोहेन रोश। तो कोहेन गडोल का मतलब है महान पुजारी। इसका अर्थ है आदरणिय पुजारी। और ये कोहेन रोश है, तो कोहेन का मतलब स्पष्ट रूप से पुजारी है। रोश, इसका मतलब है प्रधान पुजारी, ये प्रथम पुजारी या प्रधान पुजारी की तरह है और प्रतिनिधी पुजारी भी, पुजारी का प्रतिनिधित्व. तो ये उच्च पुजारी के लिए दो मुख्य अभिव्यक्तियां हैं, कोहिन गदोल और कोहिन रोश, और इसलिए जब हम इन उच्च पुजारीयों और उनकी भूमिकाओं को देखते हैं, तो उनकी भूमिकाएं अलग-अलग होती हैं, और तो सबसे पहले, महायाजक की भू पुजा में और बलिदान, इसलिए यदि आप इब्रानियों अध्याय 8 की आयत 3 को देखें, मैं इसे थोड़ी देर बाद देखूंगा, इब्रानियों अध्याय 9 की आयत 7 पुजारी मंदिर की चीजों के प्रभारी थे, मंदिर की सफाई करते थे, मंदिर में सेवा करते थे, वे ही थे जो आराधना का नेत्रित्व करते थे, वचन देते थे, स्तुती का नेत्रित्व करते थे, और इसलिए ये महायाजक थे, जो सभी आध्यात्मिक चीजों का ने त्रित्व करते थे और फिर विशेश रूप से ये बहुत महत्वपूर्ण है वर्ष में एक बार सात्वे महीने में और दस्वे दिन जैसा कि आप जानते हैं यह प्रायश्चित का दिन है और महायाजक केवल महायाजक वे किसी अन्य समय में नहीं जा सकते लेकिन वर्ष में एक दिन वे सबसे पवित्र स्थान में जाते हैं तो वहां तंबू, पवित्र स्थान और सबसे पवित्र स्थान है वहां एक परदा है जो इसे अवरुद्ध करता है आप जानते हैं समय के कारण इसे बाहर नहीं निकालना चाहते हैं और महायाजक साल में एक बार वहां जा अपने लिए और लोगों के लिए प्रायश्चित करता है। इसलिए यह प्रायश्चित का दिन है। और यह सामगरी लेव्य व्यवस्था 16 और लेव्य व्यवस्था अध्याय 16 की 12 आयत में पाई जाती है। इसलिए हम अपनी समझ के लिए इन अंशों को देखेंगे। ठीक ह आईए, सबसे पहले इब्रानियों अध्याय आठ की आयत तीन पर जाए यहां बहुत बढ़िया अर्थ है, यहां बहुत गहराई है, यह बहुत बढ़िया है इब्रानियों आठ तीन को देखो, चलो इसे एक सार्थ पढ़ते हैं हर महायाजक को उपहार और बलिदान दोनों को चढ़ाने के लिए नियुक्त किया जाता है इसलिए यह आवश्यक है कि इस महायाजक के पास भी हो, इसलिए महायाजक भेंट और बलिदान चढ़ाते हैं वे उपासना के प्रभारी थे, आईए इब्रानियों 907 पर जाएं लेकिन दूसरे में केवल उच्च पुजारी वर्ष में एक बार प्रवेश करता है, बिना खून लिए, जिसे वह अपने लिए और लोगों के अज्ञानता में किये गए पापों के लिए चढ़ाता है तो दूसरा सबसे पवित्र स्थान के बारे में बात कर रहा है, और यह साल में एक बार होता है, तारीख साथवे महीने और दसवे दिन होती है आइए, लेव्यव्यवस्था, सोलह की उनतीसवी आयत पर चलते हैं, इसमें तारीख दी गई है और बारहवी आयत बताती है कि वह पहली बार कैसे प्रवेश करता है, धूबदान और धूएं के साथ आइए, लेव्यव्यवस्था, अध्याय सोलह की उनतीसवी आयत पढ़ें, मैं इसे आपके लिए पढ़ूँगा और यह आपके लिए एक स्थाई नियम होगा साथवें महीने के दसवें दिन को तुम अपने मन को दीन करना और किसी प्रकार का काम काज नहीं करना, चाहे वह देशी हो या तुम्हारे बीच रहने वाला पर देशी तो यह साथवें महीने के प्रायश्चित का दिन है और दसवां दिन प्रायश्चित का दिन है लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पद बारह में वह एक सेंसर लेता है और यह एक सेंसर है, यह एक बर्तन की तरह है, एक बर्तन के बारे में सोचो, वह होम बली की वेदी से कोईले लेता है, वेदी, होम बली का, और फिर वह इसे धूप के साथ मिलाता है, इसलिए यह उच्च पुजारी मेरे लिए खेद है असमर्थता वह इस सेंसर को ले जा रहा है, होम बली की वेदी से कोईले लेता है, इसे धूप के साथ मिलाता है, और यह धूएं जैसा है यह और यह बादल की तरह है और धूएं के रंग का, और वह सबसे पवित्र स्थान में प्रवेश करता है आईए बारहवी आयत देखें, यह यहां बहुत दिल्चस्प है, ठीक है, लेव्य व्यवस्था 16 आयत 12 तयार है, शुरू करें और वह यहोवा के आगे वेदी पर से अंगारों से भरा एक तवा और दो मुठी बारीक पिसी हुई सुगंधित धूप लेकर परदे के भीतर ले आएगा तो मुझे लगता है कि मुझे इसे सुखाने की जरूरत है तो यहां मंदिर है, यह पूर्व दिशा है, यह द्वार है जैसे ही तुम अंदर प्रवेश करोगे, यह वेदी है होमबली के लिए और यह जल है श्रम श्रम यह है पवित्र स्थान और यह सबसे पवित्र स्थान है और इसलिए सामने परदा भी है, धूप की वेदी वह परदे से होकर गुजरता है और अब वह इस परम पवित्र स्थान में जाता है दिल्चस्प बात यह है कि यहां सब कुछ सोना है और इसलिए अब यह बहुत धूआदार है और परमेश्वर की उपस्थिती उस स्थान पर उतर रही है तो यह किस ओर इशारा कर रहा है इसलिए यह बहुत बादल चाये हुए हैं और धूआ उगल रहा है परमेश्वर इस उपस्थिती में नीचे आ रहे हैं और यह दूसरे आगमन में बादलों में नीचे आने वाले प्रभु मनुष्य के पुत्र की छाया है और आप जानते हैं कि जब मैंने पूर्णता के बारे में बात की थी जहां हम रूपांतरित होते हैं और हम पुनर जीवित होते हैं और इसलिए यह उस कार्य की एक तस्वीर है और उस और इशारा करता है और इसलिए प्रभु हमेशा माउंट सिनाई जैसे बादल में नीचे आते हैं जब वे बादल का वचन प्राप्त करते हैं बादलों ने हवा को भर दिया और गरज और बिजली चमकने लगी और प्रभु नीचे आ गए वे लोगों के पास चड़ गए और इसलिए उसी तरह अंत समय में दूसरे आगमन में जब प्रभु हवा में आते हैं तो वे बादलों पर सवार होकर आएंगे है ना और इसलिए यह वही है जो यह इंगित कर रहा है और वे हमारे लिए अनंत प्रायश्चित करने जा रहे हैं और इसलिए यह पूर्ण हो गया है यह परिपूर्ण हो गया है यह पूरा हो गया है इसलिए हमें आप जानते हैं अब और पूजा करने की आवश्यक्ता नहीं है और हम स्वर्ग में जाएंगे और इसलिए यदि आप प्रकाशित वाक्य के दसवें अध्य अध्याय की पहली आयत को देखें, तो उसमें लिखा है कि शक्तिशाली स्वर्गदूत बादल ओड़े हुए स्वर्ग से नीचे आया। तो यह उस शाश्वत प्रायश्चित की ओर इशारा करता है, जो दूसरे आगमन वाले प्रभू के समय आएगा, और इसलिए प्रभू बादलों में धुए में आते हैं। इसलिए उन्होंने आराधना और बलिदान का नेत्रित्व किया। इसके अलावा दूसरी बात उन्होंने न केवल उपासना का नेत्रित्व किया। बलकि वन्शावली के माध्यम से आप प्रभाह को समझने में सक्षम है। आध्यात्मिक दुनिया। इसलिए अब हारून पहला महायाजक था। हारून प्रथम महायाजक थे जिनका उद्घाटन हुआ। परमेश्वर ने ही किया था। लेकिन हारून के चार बेटे थे। और इसलिए यह वह जगह है जहां वन्शावली बहुत महत्वपूर्ण है। पहला बेटा था। अभी हू और। उन्होंने डप किया। और फिर एलियजेर। और एटामार। लेकिन महायाजक का उत्तरा अधिकार पाने के लिए अगला व्यक्ति अभी हू होना चाहिए था। ठीक है। परंतु अभी हू और नादाब ने यहोवा को अजीब आग चड़ाई तो क्या हुआ उन्हे। हाँ, भगवान ने उन्हें मार डाला क्योंकि उन्होंने अजीब आग चड़ाई थी। वह अजीब आग क्या है। हम इसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करेंगे। और इसलिए अब एलियजेर और इतामार बचे हैं। और इसलिए इन दो बेटों के पास पुरोहिती करतव्य हैं। वे दोनों पुजारी हैं और वे अभी भी चर्च में सेवा करते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण बात ये है कि वनशावली के माध्यम से हम देखते हैं कि पुजारी पद एलियजेर को मिला। तो बेशक इतामार एक पुजारी था लेकिन महायाजक पद जेर के माध्यम से हुआ, इसलिए उदाहरण के लिए यदि एलिये जेर महायाजक था और इतामार केवल एक पुजारी था, तब आप संभवतह किसके माध्यम से प्रार्थना करना चाहेंगे? इश्वर की इच्छा, जिस व्यक्ती पर ठीकी है, उस तक पहुँचना, इश्वर का अभिशेक, हम वरिष्ठ पादरी फिलिपली के पास प्रार्थना के लिए क्यों जाते हैं? तीन, पद चार, और फिर गिंती अध्याय, बीस, पद चब्बीस से अठाईस, और इसलिए वन्शावली के माध्यम से हम देखते हैं कि परमेश्वर का क्या उद्देश्य है? इच्छा शक्ती है, जहाँ परमेश्वर का मन है और जहाँ उसका हृदय है, हम देखते हैं कि प्रवाह, आध्यात्मिक प्रवाह कहां नीचे जा रहा है, और इसलिए परमेश्वर एली एजर के माध्यम से काम कर रहा है. बेशक, इथामार को आप जानते हैं उपेक्षित नहीं किया गया है, बाद में वास्तव में पुजारी एली इथामार से होकर आता है, बेशक, फिर हम जानते हैं कि एली और उसके बेटे मर जाते हैं, और इसलिए हम देखते हैं कि कुछ वंश समाप्त हो जाते हैं, और कु बाह। क्या यह समझ में आता है? तो हम देख सकते हैं कि परमेश्वर कहां है, परमेश्वर कैसे काम कर रहा है? तो आइए इन दो आyतों को देखें। ठीक है, चलो इसे साथ में पढ़ते हैं, तैयार हो जाओ, शुरू करो. एलियेजेर और इतामार अपने पिता और हारून के जीवनकाल में याजक के रूप में सेवा करते रहे. नादाब और अभीहु की मृत्यू हो गई, और इसलिए एलियेजेर और इतामार ने याजक का पद संभाला, लेकिन हम देखते हैं कि परमेश्वर की इच्छा एलियेजेर पर टिकी हुई है. आईए, गिनती पर नजर डालें. अध्याए 20, श्लोक 26. और मैं उसे तुम्हारे लिए पढ़ूंगा. और हारून के वस्त्र उतार कर उसके पुत्र एलियेजेर को पहनाऊंगा. तब हारून अपने लोगों में जा मिलेगा और वहीं मर जाएगा. और फिर अगर आप श्लोक 28 को देखें, तो आईए गिनती 20 श्लोक 28 को एक साथ प गया. फिर मूसा और एलियेजेर पहाड से नीचे उत्रे. तो हम देखते हैं कि परमेश्वर की इच्छा और अभिशेक एलियेजेर पर ठिका हुआ था. वन्शावली. इसलिए हम अनुसरण करते रहते हैं. वन्शावली. तो आज के लिए हम एक निशकर्ष निकालेंगे. मैं दो बातों के साथ अपनी बात समाप्त करना चाहता हूँ. सबसे पहले, पुराने नियम में महायाजक, शाश्वत महायाजक, यीशु मसीह की छाया है. तो निशकर्ष में उच्च पुजारी, एच पी, शाश्वत उच्च पुजारी, यीशु मसीह की छाया है, जो मलिक इसिदक की रीती पर आया. अर्थात यीशु मसीह. मैं यहां कुछ आयतें लिखूंगा. इब्रानियों, अध्याय तीन, आयत एक, इब्रानियों, इब्रानियों अध्याय चार, पद चौदह से सोलह, साथ ही इब्रानियों अध्याय दस, पद बाईस से चौबीस. और इस, आपको दिखाता है कि यीशु मसीह हमारे शाश्वत महायाजक हैं. हम कुछ आयतों को देखेंगे, लेकिन साथ ही महत्वपूर्ण बात ये है कि हम इश्वर के पुजारी हैं. सनातन महायाजक यीशु है, परंतु हम परमेश्वर के याजक हैं. इसलिए महायाजक भी विश्वासियों अंतिम समय में संतों की ओर संकेत करता है. और इसलिए यदि आप पहले पत्रस अध्याय दो, पद पांच को देखें, तो उसने हमें पवित्र बलिदान चड़ाने के लिए एक पवित्र शाही याजक के रूप में बुलाया है. और फिर अध्याय दो, पद नौ, याजकों का एक राज्य भी. रहस्योद घाटन, अध्याय, एक शलोक्चह कहता है कि हम याजकों का एक राज्य हैं, और इसलिए अंत के समय में या नए नियम में हमें परमेश्वर की आराधना और बलिदान चड़ाने के लिए याजकों के रूप में बुलाया गया है. और इसलिए उच्च पुजारी से सीखे गए पाठों के माध्यम से हम देखते हैं कि महान अभिशेक होता है. पवित्रता और इश्वरियता हम आराधना को हलके में नहीं ले सकते और ये पुजारी लोगों को आराधना करने देते हैं और हमें आराधना करने के लिए बुलाया जाता है. हम इसे अगली बार कवर करेंगे लेकिन आईए केवल दो मुख्य छंदों को देखें और हम यहां एक निशकर्ष निकालेंगे. ठीक है. तो इब्रानियों अध्याय तीन पद. एक आईए इसे देखें. इसलिए तैयार हो जाओ. पवित्र भाईयों स्वर्गिय बुलाहट में भाग लेने वालों पर विचार करो. यीशू, हमारे स्वीकारोक्ती के प्रेरित और महायाजक. इब्रानियों चार चौदह में कहा गया है कि हमारे पास एक महायाजक है जो स्वर्ग से होकर गुजरा है और वह यीशू मसीह है. इसके अलावा अगर आप इब्रानियों चार सोलह में जाईं तो यह कहता है कि हमें जरूरत के समय में मदद पाने के लिए अनुग्रह के सिंहासन कक्ष में प्रवेश करने की जरूरत है. और इसलिए हमारा महायाजक उन सभी कमजोरियों से गुजरा है जिन से हम गुजरते हैं. वह हमारी सारी बीमारियों और मानवता की सभी कमजोरियों से गुजर चुका है. फिर भी वह पाप रहित है और इसलिए वह ईश्वर और मानवता के बीच मध्यस्थता कर सकता है और इसलिए यीश्व मसीह हमारा सनातन महायाजक है जिसने हमारे जीवित परमेश्वर तक पहुँचने का मार्ग खोल दिया है इसलिए अपने दैनिक जीवन में हमें हमेशा परमेश्वर के निकट रहने वाला जीवन जीना चाहिए हमेशा प्रार्थना और वचन के माध्यम से परमेश्वर के करीब आना चाहिए हमें अपने जीवन को एक जीवित बलिदान के रूप में अर्पित करना चाहिए हमारी आराधना अवश्य होनी चाहिए बरिपूर्ण और संपूर्ण तथा परमेश्वर को प्रसंद करने वाला वास्तव में रोमियों के अध्याए एक से दो में कहा गया है इसलिए मैं परमेश्वर की दया के कारण तुम से विनती करता हूँ कि तुम अपने शरीरों को जीवित बलिदान के रूप में अर्पित करो जो पवित्र है और परमेश्वर को प्रसंद करने वाला है और रोमियों के अध्याए पंद्रह आयत सोलह में भी कहा गया है जैसे ही हम नए नेत्रित्व में आते हैं और एक नए वित्तिय वर्ष में प्रवेश करते हैं हम पुरोहितों के रूप में अपनी भूमिका को समझ सकें सबसे पहले आराधना करें और हम पुरोहितों का एक राज्य बनें ताकि हम एक समुदाय बन सकें जहां हम गैर यहूदियों को परमेश्वर के लिए बलिदान के रूप में अर्पित कर सकते हैं। ये सू समाचार प्रचार है और इसलिए नेता इसके बारे में बात करेंगे लिकिन भविश्य में वरिष्ठ पादरी ने हमें मार्ग दर्शन दिया। वह कहते हैं अरे आप ज जानते हैं हम एक संयुक्त सेमिनार अंग्रेजी बोलने वाला शायद पहली बार मोरिया में कर सकते हैं। आप जानते हैं हाई स्कूल, जूनियर हाई, हेप जीबा, गुरु टोगी, पुरुशों की सेवकाई, महिलाओं की सेवकाई, जोसेफ, सभी अंग्रेजी लोगों को लाते हैं और अंग्रेजी की पूजा करते हैं और एक सेमिनार करते हैं, वरिष्ठ पादरी उपदेश देते हैं और हमारे मंतरी उपदेश देते हैं। तो ये नई दृष्टी और नई दिशा, नई चीजें हैं जिनके बारे में हमें सोचने की जरूरत है। अगले साल होर पिछले सप्ताह प्रचार किया गया। एक बार जब हम परमेश्वर द्वारा हमें दिया गया कार्य पूरा कर लेते हैं तो हम अपने पिता की महिमा कर सकते हैं। इसलिए मैं प्रार्थना करता हूँ कि हम अपने कार्य और अपनी भूमिका को समझ सकें। यीशु हमारे शाश्वत महायाजक हैं, जिन्होंने हमारे लिए परमेश्वर के पास जाने का मार्ग बनाया है और हम किसी भी समय उनके पास जा सकते हैं और वे हमारे साथ प्रभुती रखते हैं और हमें हर दिन अपने शरीर को एक जीवित बलिदान के रूप में अर्पित करना चाहिए। इसलिए मैं प्रार्थना करता हूँ कि हम अपने जीवन में वास्तव में ऐसी आराधना करें, जो परमेश्वर को प्रसंण करें और दिन प्रति दिन हनोक के साथ चलें और अंत समय में अनंत प्रायश्चित के दिन रूप आंतरित हो जाएं और मृत्यु को देखें, बिना स्वर्ग में जाएं। और मैं प्रभु के नाम पर इस न्युक्त व्यक्ति से प्रार्थना करता हूँ और उसे आशीरवाद देता हूँ। आमीन। इस छोटे से समय में हम इसके महत्व को समझने में सक्षम हुए। महायाजक की वंशावली का अध्ययन करना और यह कैसे आपकी ओर संकेत करता है और यह कैसे हमारे विश्वास के जीवन की तस्वीर है। पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि हम शिलोह के रूप में वास्तव म हमें आपके वचन में निर्मित और नहित याजकों का राज्य बन सकें। हमें आपके लिए पूर्ण बलिदान, आत्मा और सच्चाई में पूर्ण आराधना अर्पित करने में सहायता करें। और पिता, हम परीक्षणों और कलेशों से गुजर रहे हैं लेकिन हम महसूस कर करते हैं कि आप हमें ऐसे परीक्षण देते हैं जिन्हें केवल हम ही संभाल सकते हैं और हमेशा बाहर निकलने का रास्ता देते हैं। कृपया हमें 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 जीवन के मार्ग पर ले जाएं। हम इन सभी चीजों में आपका धन्यवाद करते हैं। हम यीशु के अनमोल नाम में प्रार्थना करते हैं। आमीन। आइए हम अपनी तालियों से परमेश्वर को महिमा दें।